Good morning class, welcome to Maahi biology classes. आज की इस वीडियो में बेटा हम एक नई क्वेश्चन सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपके क्वेश्चन को फ्रेम किया है। ये है नीट के एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो NEET 2020 में आपसे पूछे जा सकते हैं। हम एक वीडियो के अंदर ट्राई करेंगे कि हम पूरे कोर कॉन्सेप्ट को, जो भी आपके एनसीईआरटी का है, जिस चैप्टर के भी क्वेश्चन लेंगे उसको एकदम से टच कर दें, हर चीज़ हमारी आंखों के सामने से गुजर जाए। एनसीईआरटी के ऊपर ही बेस है आपका क्वेश्चन। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, ये आपको NEET 2020 एग्ज़ाम में बहुत काम आएगी। देखिए क्वेश्चन मैंने दोनों में ही फ्रेम किया है, इसलिए दोनों मीडियम वाले बच्चों को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। जो न्यू बच्चे हैं जो NEET 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए एक बैच शुरू होने वाला है, तो उन लोगों के साथ भी इस चैनल को शेयर कीजिए। चलिए फिर देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। In prokaryotes respiratory enzyme are present in. Prokaryotes में श्वसनी एंजाइम जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? देखिए प्रोकैरियोट्स मैंने आपको पढ़ा रखा है, वैसे ये प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं, हमने न्यूक्लियस के आधार पर, केंद्रक के आधार पर जो होता है प्रोकैरियोट्स को टू में डिवाइड्स किया था, सॉरी कोशिकाओं को टू में डिवाइड्स किया था, प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स। मैं फिर से अपना स्टेटमेंट रिपीट करती हूँ, केंद्रक के आधार पर, न्यूक्लियस के बेस पर, क्योंकि अगर हम सिंपली आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं तो वहाँ पर तीन आएगा, क्योंकि एक मीजोकैरियोटिक भी होता है जो कि एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है और उसका आंसर वही है। तीन प्रकार के होंगे तो नॉर्मली आपसे पूछा गया है, लेकिन अगर आपको वहाँ पर दिया गया है कि न्यूक्लियस के आधार पर, तब कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। जो मैंने भी आपको थर्ड टाइप बताया था कि वैसे तीन प्रकार की होती है, मीजोकैरियोटिक। मीजोकैरियोटिक का सिर्फ एकमात्र एग्जाम्पल है डायनोफ्लैजिलेट्स। और डायनोफ्लैजिलेट्स कहाँ पाए जाते हैं? वो पाए जाते हैं किंगडम प्रोटिस्टा में। एल-, एल्गी है एक कोशिकीय, ये भी ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पर प्रोकैरियोट्स में बताना है, तो मैंने आपको बता रखा है प्रोकैरियोट्स में मतलब प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव, मतलब प्राचीनतम, कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, केंद्रक, मतलब जिनमें प्रिमिटिव टाइप का न्यूक्लियस हो, प्राचीन केंद्रक हो, वो होंगे हमारे प्रोकैरियोट्स। और इनमें क्या होता है, केंद्रक में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है, न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है, और यहाँ पर डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता है, ठीक। और दूसरी चीज़ यहाँ पर राइबोसोम को छोड़कर, एक्सेप्ट राइबोसोम जो है वो सभी में होता है, प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट्स, लेकिन राइबोसोम को छोड़कर कोई भी दूसरा सेल ऑर्गेनेल कोशिकांग नहीं पाया जाता है यहाँ पर प्रोकैरियोट्स के अंदर, ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो देखिए मतलब शोषण, अगर हम शोषण के रिस्पेक्ट में बात करें तो कहाँ पर देखते हैं हम इसको, माइटोकॉन्ड्रिया। लेकिन यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाए, क्लोरोप्लास्ट पाया जाए, लाइसोसोम पाया जाए, गोल्जी बॉडी, मतलब कोई भी कोशिकांग यहाँ पर नहीं होता है। राइबोसोम होता है, राइबोसोम में क्या होता है, राइबोसोम जो होता है झिल्ली उसमें नहीं होती है, ये मैंने आपको बता रखा है। तो देखिए प्रोकैरियोट्स में श्वसनीय एंजाइम कहाँ पाए जाएंगे, तो वो होगा कोशिका झिल्ली, cell membrane. Mitochondria, chloroplast, Golgi body तो प्रोकैरियोट्स में होता ही नहीं है, तो यहाँ पर जो होंगे वो सेल मेम्ब्रेन से होंगे। और मैंने आपको बता रखा है सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरफ एक इन्वेजिनेशन बनाती है, उस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, मीजोसोम। मीजोसोम एकमात्र जो अभिलक्षण है वो प्रोकैरियोट्स का है, यूकैरियोट्स में मीजोसोम जैसा कुछ नहीं पाया जाता है। तो क्वेश्चन ये भी होता है कि मीजोसोम कहाँ पाए जाते हैं, तो वो प्रोकैरियोट्स कोशिकाओं में पाए जाते हैं। और वो किससे रिलेटेड होते हैं, तो वो होते हैं हमारे श्वसन से रिलेटेड। जो माइटोकॉन्ड्रिया वर्क करता है यहाँ पर वो मीजोसोम, तो यहाँ पर ध्यान रखना है प्रोकैरियोट्स में जो श्वसनीय एंजाइम होते हैं वो कोशिका झिल्ली में पाए जाते हैं, सेल मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा डी हो जाएगा। ये हो गया हमारा डी ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट देखते हैं, the smallest living cell is, सबसे छोटी जीवित कोशिका को बताना है हमने। एल्गी है, बैक्टीरिया है, वायरॉइड्स है या फिर माइकोप्लाज्मा है। तो सबसे छोटी जो लिविंग सेल होती है वो है हमारी माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा क्या है, ये सबसे छोटी लिविंग सेल है। और कहाँ रखा गया है इनको, इनको प्रोकैरियोट्स के अंदर रखा गया है, ये मैंने आपको बता रखा है। माइकोप्लाज्मा को प्रोकैरियोट्स के अंदर रखा गया है। ये इनमें क्या होता है, इसमें कोई भी कोशिका झिल्ली नहीं होती, सॉरी इसमें कोई भी कोशिका भित्ति नहीं होती है, जबकि हमने देखा था कि दूसरे जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उनमें पेप्टिडोग्लाइकन की बनी कोशिका झिल्ली होती है, लेकिन कोशिका भित्ति होती है। लेकिन माइकोप्लाज्मा में जो होता है, माइकोप्लाज्मा में कोई भी कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति नहीं होती है। और ये क्या होता है, ये सबसे छोटी जीवित कोशिका होते हैं। इनका साइज ज़ीरो पॉइंट वन से zero point three zero zero point zero three micron metre तक होता है, इतने स्मॉल साइज के होते हैं ये। और इनका दूसरा नाम क्या है, पी पी एल ओ भी बोलते हैं, प्लोरोन्यूमोना लाइक ऑर्गेनिज्म। तो ध्यान रखना है, सबसे छोटी लिविंग सेल्स जो है हमारी वो है माइकोप्लाज्मा। अगर देखिए क्वेश्चन को ऐसे फ्रेम किया जाए, अगर हम क्वेश्चन को इस तरीके से फ्रेम करें कि सबसे छोटी लिविंग कोशिका विद सेल वॉल, कोशिका भित्ति के साथ, तो हमें पता है माइकोप्लाज्मा में तो कोई कोशिका भित्ति होती ही नहीं है, तब आएगा आपका आंसर, तब होगा जीवाणु। जीवाणु जो होता है डायलिस्टर, वो जो होता है सबसे छोटी कोशिका भित्ति के साथ जीवित कोशिका होती है। तो क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से पढ़ना है, हमने क्वेश्चन कैसे फ्रेम हो सकता है, हमने उस सारी पॉसिबिलिटी को ध्यान रखना है। एल्गी क्या होते हैं, एल्गी सबसे छोटे निम्नतम टाइप के प्लांट्स होते हैं जिन्होंने सबसे पहले ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस किया था। वो भी क्या है, ब्लू ग्रीन एल्गी, जिनको हम कहाँ रखते हैं, जिनको हम प्रोकैरियोट्स में रखते हैं। और बैक्टीरिया तो हमें पता है किंगडम मोनेरा के मेंबर हैं। वायरॉइड्स जो हैं वो वायरस के बाद जो आरएनए से युक्त इन्फेक्शन करने वाले होते हैं उनको हम वायरॉइड्स कहते हैं। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा ऑप्शन फोर्थ होगा, माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट देखते हैं, In the middle lamella of plant cell wall one of the main element is. पादप कोशिका भित्ति की मध्य पटलिका का प्रमुख तत्व है कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम या फिर पोटेशियम। देखिए पादप कोशिका भित्ति जो होती है मिडिल लैमेला की होती है, ये मध्य पटलिका की होती है। दो जो समीपवर्ती कोशिकाएं होती हैं, जो पास पास नेबरिंग सेल्स जो होती हैं, उनको ग्लू करने का काम करती है। क्वेश्चन ऐसे भी फ्रेम हो सकता है कि मध्य पटलिका क्या है, तो ये क्या करती है, ये जो प्लांट सेल में क्या होता है, जो पास पास की जो कोशिकाएं होती हैं उनको आपस में ग्लू करने का सीमेंटिंग लेयर की तरह काम करती है, वो होती है हमारी मिडिल लैमिला। ये बनी होती है कैल्शियम पैक्टेट और मैग्नीशियम पैक्टेट से, लेकिन मेनली अगर कहेंगे तो यहाँ पर आपसे तत्व पूछा गया है तो वो होगा कैल्शियम। कैल्शियम मैग्नीशियम भी होता है, लेकिन अगर दोनों एक साथ होंगे तब आपने बताना है, लेकिन यहाँ पे मेनली तत्व पूछा गया है तो उसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा ए होगा, कैल्शियम। ध्यान रखना है मध्य पटलिका जो होती है मिडिल लैमिला ग्लू काम करती है, एक दू, दूसरी कोशिकाओं को चिपकाने का काम करती है। और इसमें क्या होता है, कैल्शियम पैक्टेट होता है। पैक्टेट किस चीज़ का पॉलीमर है पूछा गया है, ग्लैक्ट्रॉनिक। तो ये भी पूछा गया है कि पैक्टेट का जो उसका पॉलीमर पूछा जाता है, पैक्टेट वो कहाँ पर पाया जाता है, जैसे पॉलीग्लैक्ट्रोनॉइड्स जो होते हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं, तो आपने ध्यान रखना है वो मिडिल लैमिला में ही पाए जाते हैं। इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा ए हो गया। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। देखिए next question, polygalacturonates are the major constitutes of. देखिए वही क्वेश्चन आ गया, पॉलीग्लैक्ट्रोनॉइड्स जो होते हैं वो किसका प्रमुख घटक हैं, तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा मिडिल लैमिला। मिडिल लैमिला के घटक होते हैं ये, यहाँ पर पाए जाते हैं, क्योंकि इसमें जो पैक्टेट होता है वो इसका पॉलीमर होता है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। प्राइमरी सेल वॉल हर पादप में पाई जाती है, सेकेंडरी सेल वॉल जो अंदर की तरफ प्राइमरी वॉल से अंदर की तरफ बनती है, इस चीज़ को भी ध्यान रखना है। सेल मेम्ब्रेन भी हर किसी उसमें पाई जाती है। अब एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है, कोशिका झिल्ली होती है, भले ही प्रोकैरियोट्स हों या फिर यूकैरियोट्स हों, उनमें कोशिका झिल्ली के आधार पर कोई बड़ा अंतर नहीं होता है। यहाँ पर प्रोटीन और लिपिड से ही बनी होती है, वहाँ पर भी प्रोटीन और लिपिड से बनी होती है। तो वो थोड़ा सा माइनर कोई होगा उनके रेशियो में, लेकिन कोई ज़्यादा बड़ा अंतर नहीं देखा जा सकता। अगर क्वेश्चन ऐसे फ्रेम हो कि प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में क्या समान होगा, तो आपने ध्यान रखना है प्लाज्मा झिल्ली, सेल मेम्ब्रेन यहाँ पर सेम होगी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Mesosome were taken as, mesosome को इसके रूप में लिया जाता है, तो आपको मैंने बताया है मीजोसोम को किसके रूप में लिया जाता है, मीजोसोम को माइटोकॉन्ड्रिया के रूप में लिया जाता है, क्योंकि ये भी रेस्पिरेशन करता है, वो भी रेस्पिरेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। मीजोसोम कहाँ पाए जाते हैं, सभी प्रोकैरियोट्स में पाए जाएंगे, सभी में नहीं कहेंगे, प्रोकैरियोट्स में पाए जाते हैं।
और अगर प्रोकैरियोट्स के एग्जाम्पल भी आपने ना बैक्टीरिया एस्टीरिया कोलाई, ये माइकोप्लाज्मा, प्रोकैरियोट्स के आपने एग्जाम्पल याद रखने हैं। कई बार एग्जाम्पल देके पूछा जाता है कि मीजोसोम किसमें पाए जाते हैं। बाकी जो होते हैं गोल्जी बॉडी यूकैरियोट्स में होते हैं, प्लास्टिड यूकैरियोट्स में होते हैं, प्लांट्स में सेल वॉल जो होती है वो प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स दोनों में होती है, लेकिन इनके बनाने की इकाइयों पर अलग अलग होती है। प्रोकैरियोट्स में जो कोशिका भित्ति बनी होती है वो हमारी बनी होती है पेप्टिडोग्लाइकन की, जबकि यूकैरियोट्स में अलग अलग जगत में अलग अलग किंगडम में अलग अलग उससे बनी होती है। जैसे अगर हम जगत कवक को देखते हैं, किंगडम फंजाई को देखें तो वहाँ पर काइटिन की बनी होती है। अगर हम प्लांट्स में देखें तो वहाँ सेल्यूलोज की बनी होती है। अगर हम प्रोटिस्टा में देखें तो वहाँ कुछ में होती है और कुछ में नहीं होती है। सेल वॉल सेल्यूलोज की भी बनी होती है, वहाँ पर सिलिका भी पाया जाता है। सिलिका किस में पाया जाता है? तो सिलिका कौन सी प्रोटिस्टा के कोशिका भित्ति में पाया जाता है, ये आपने कमेंट करना है। इंपॉर्टेंट है, आ रखा है क्वेश्चन तो आपको पता होना चाहिए। और जो एनिमल किंगडम होता है वहाँ पर कोई कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, ये भी ध्यान रखना है। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा हो गया है माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट देखते हैं, Which metal is constitutes of chlorophyll? कौन सा धातु आयन क्लोरोफिल का भाग है? तो यहाँ पर जो धातु आयन क्लोरोफिल का भाग है वो है मैग्नीशियम, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Cell wall is mainly made up of, कोशिका भित्ति जो मुख्यतः बनी होती है वो किसकी बनी होती है? तो वो बनी होती है हमारी सेल्यूलोज और पैक्टिन की। बाकी देखिए ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन है, लिपोप्रोटीन, लिपोप्रोटीन से क्या बना होता है आपने बताना है। पॉलीएमाइंस और लिपिड्स मिलकर क्या बनाते हैं ये भी आपने बताना है। पॉलीमर्स जो पेप्टिडोग्लाइकन्स, मैं हिंट दे देती हूँ, जो पेप्टिडोग्लाइकन्स और जो सेल मेम्ब्रेन बनी होती है वो इन्हीं में से बनी होती है। तो आपने मुझे बनाना है, बताना है किससे क्या मिलकर बना होता है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Who propose the cell theory? Cell chapter से जो सबसे सिंपल और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है, भले ही इसको स्टेटमेंट के आपको फॉर्म में दे या कैसे, तो यही पूछा गया है, यही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मतलब इम्पोर्टेंट तो पूरा ही चैप्टर है, लेकिन ज़्यादातर सबसे फेवरेट एग्जामिनर का कहेंगे तो वो क्वेश्चन यही है। देखिए, Who propose the cell theory, cell theory को किसने दिया था? सॉरी यहाँ पर हिंदी में रह गया, चलिए देखते हैं। कोशिका सिद्धांत का प्रस्ताव किसने दिया? तो आपने ध्यान रखना है कोशिका सिद्धांत का सबको वैसे पता ही होगा किसने दिया, शील्डन और स्वान ने। इन दोनों की नागरिकता भी, सिटीजनशिप को भी याद रखना है कि कौन कहाँ से था। जैसे कि अगर हम देखेंगे तो शील्डन जो थे वो बॉटनिस्ट थे और कहाँ के थे, ब्रिटिश बॉटनिस्ट थे, जबकि स्वान जो थे वो जूलॉजिस्ट थे और अरे मिस्टेक उल्टा बोल दिया मैं मैंने शायद। शील्डन जो थे वो थे हमारे बॉटनिस्ट और कहाँ के थे? जर्मन के थे। जबकि जो स्वान थे हमारे वो जूलॉजिस्ट थे और वो कहाँ के थे? ब्रिटिश के थे। ध्यान रखना है। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो है हमारा ए। बाकी दूसरे क्वेश्चन को देखिए, वाटसन एंड क्रिक, इन्होंने क्या दिया था? इन्होंने डीएनए के हेलिक्स मॉडल को दिया था। मेंडल क्या है? मेंडल को हम क्या कहते हैं बताना है। और मॉर्गन किस चीज़ के लिए फेमस है? यहाँ पर केमिस्ट्री से भी रिलेट कर सकते हैं। रॉबर्ट हुक सबसे पहले कोशिका को खोजा था किसने? रॉबर्ट हुक को। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं सबसे पहले जीवित कोशिका को किसने खोजा था? रॉबर्ट हुक ने कोशिका को तो खोजा था, लेकिन वो कोशिका भित्ति को खोजा था। वास्तव में उन्होंने वो जो कोशिका उन्होंने खोजी थी वो लिविंग नहीं थी, बट फिर भी हम बोलते हैं कि कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने की थी। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, तो नेम चेंज हो जाएगा, आपने मुझे आंसर देना है। देखिए पता चल गया ना आपको। और वाटसन एंड क्रिक ने कब दिया था मॉडल? 1953 में। ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका दूसरे चैप्टर से रिलेट होता है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is the exception of cell theory. देखिए अब सेल थ्योरी थी, सेल थ्योरी को बोला गया था सबसे पहले स्टेटमेंट सेल थ्योरी का कि cell is the structure and functional unit of life, मतलब हमारी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई किसी भी जीव की क्या है? सेल है। लेकिन यहाँ पर हमें उसका अपवाद बताना है। अपवाद का मतलब क्या होता है, कुछ लोग यही नहीं समझ पाएंगे। एक्सेप्शन मतलब अपवाद का मतलब होता है कोई भी एक रूल को अगर बनाया गया है वो उसको फॉलो ना करता हो पर कैटेगरी उसी की रखता हो, तो इसको हम बोलते हैं अपवाद। देखिए फंजाई क्या है, यूकैरियोट्स, लाइकेन अलग हैं, बैक्टीरिया, लेकिन वायरस जो होते हैं वो अकोशिकीय होते हैं, एसेल्यूलर होते हैं। इनको लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की संयोजक कड़ी बोलते हैं, कनेक्टिंग लिंक बोलते हैं इनको लिविंग और नॉन लिविंग के बीच। तो वायरस जो होते हैं, एक्सेप्शन बहुत सारे हैं, बहुत सारी चीज़ें, जैसे आरबीसी को अगर हम उस कहें तो आरबीसी भी एक एक्सेप्शन है, परिपक्व आरबीसी, मैच्योर आरबीसी जो होती है, बहुत सारे हैं। लेकिन आपको उन सारे एक्सेप्शन के साथ भी अगर पूछा गया कि सबसे बड़ा एक्सेप्शन कौन सा होता है, तो आपने ध्यान रखना है बिगेस्ट एक्सेप्शन है सेल थ्योरी का वायरस, क्योंकि वायरस लिविंग की तरह भी बिहेव करते हैं और नॉन लिविंग की तरह भी बिहेव करते हैं। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा डी होगा, वायरस। अब देखिए फंजाई के होते हैं, फंजाई कवक यूकैरियोट्स होते हैं, अभी मैंने आपको बताया जिनको जगत कवक के अंदर, किंगडम फंजाई के अंदर रखा होता है। लाइकेन, लाइकेन इंपॉर्टेंट है। देखिए लाइकेन में क्या होता है, लाइकेन वास्तव में एक जीव नहीं है, इसमें दो होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, एक मिनट, लाइकेन में होता है शैवाल और कवक एक साथ मिलकर लाइकेन को फॉर्म करते हैं, इससे दोनों को ही बेनिफिट होता है। अच्छा ये कौन सा संयोजन होगा, मतलब क्या क्रिया होगी ये, ये आपने मुझे कमेंट में बताना है। जब लाइकेन, लाइकेन में फंजाई और हमारा शैवाल एल्गी दोनों एक साथ रहते हैं, फंजाई क्या करता है, उसके लिए मिनरल न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करता है और आश्रय देता है, उसको शेल्टर प्रोवाइड करता है, जबकि एल्गी जो होता है वो भोजन बनाता है। दोनों एक दूसरे को मतलब दोनों एक दूसरे को, दोनों को एक दूसरे से फ़ायदा ही हो रहा है, किसी को कोई नुकसान नहीं है, दोनों एक जीव बनाते हैं लाइकेन। लाइकेन के बारे में एक चीज़ ध्यान रखनी है, लाइकेन जो होते हैं वो पॉल्यूशन के इंडिकेटर होते हैं, सबसे ज़्यादा होता है एसओ टू पॉल्यूशन जो होता है वहाँ पर लाइकेन जो है वो ग्रो नहीं करते हैं, एसओ टू पॉल्यूशन में ये ग्रो नहीं करते हैं। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who propose the cell theory that cell arise only from pre existing cell. देखिए किसने इस सिद्धांत को प्रतिपादित किया कि कोशिकाएं पहले से मौजूद कोशिकाओं से उत्पन्न होती हैं। देखिए इंपॉर्टेंट है, एक साइंटिस्ट ने मतलब सेल थ्योरी जो थी, सेल थ्योरी को हम एक्सेप्ट करते हैं, 1893 में दी गई थी, 1939 में सॉरी। तो उसमें क्या था, उसमें बताया था सेल जो होती हैं वो संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती हैं, लेकिन ये सेल थ्योरी ये नहीं बता पाई थी कि जो प्री एग्जिस्टिंग जो सेल्स होती हैं वो कहाँ से बनती हैं। तो ये सबसे पहले बताया था विरचोफ ने 1855 में। ये स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्होंने बोला था, आपके एनसीईआरटी में लिखा भी है, ऑमनी सेल्यूलर ई सेल्यूली, जिसका मीनिंग होता है कि सेल प्री एग्जिस्टिंग सेल से बनती हैं, और ये विरचोफ ने दिया था, जो कि इम्पोर्टेंट है, आपने ध्यान रखना है इसको, क्योंकि सेल थ्योरी इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी कि सेल्स बनती कैसे हैं। तो ये इन्होंने बताया था 1855 में, जो कि एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, आपके एग्जाम में आ चुका है। स्टेटमेंट भी आपने अपनी एनसीईआरटी में देखना है, ओमनी सेलुलर ई सेलुलर स्टेटमेंट दे रखा है इन्होंने, जिसका मीनिंग होता है new cell are form from pre existing cell. तो ये क्या था, ये मॉडिफिकेशन था आपकी सेल थ्योरी का, जो कि सिल्डन और स्वान ने दी थी। फिर उसके बाद जो था एक नया स्टेटमेंट सेल थ्योरी के साथ ऐड हुआ, जैसे था all living organism are composed of cell and products of cell. उसके बाद जो हुआ वो सेकंड स्टेटमेंट ये था, cell all cell arise from pre existing cells, ये भी ध्यान रखना है। तो ये किसने दिया था, ये दिया था विरचोफ ने। सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। कब दिया था, 1855 में दिया था, ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। और देखिए ल्यूबेनहॉक, अभी मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि सबसे पहले लिविंग सेल को किसने देखा था, वो सबसे पहले देखा था ल्यूबेनहॉक ने। हैकल ने क्या दिया था, हैकल ने थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन को दिया था। रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की खोज की थी, केंद्रक की खोज की थी 1831 में, ये भी ध्यान रखना है। चलिए फिर ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.